हलो मेरे प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप सभी आप सभी का स्वागत करता हूँ इंडिया के नंबर वन स्टडी चैनल वाइफ़ स्टडी पर पार्ट अफ अन अकैडमी जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली साड़े बारे बज़े आप लोगों के लिए एक शानदार क्लास आती है जिसमें होता है 2018 के सभी previous year paper के आपको मैं करा रहा हूँ प्रश्ण तो paper by paper हम चल रहे हैं और आज हम हो करने वाले है paper no.8 और यह paper होगा 19 सितंबर का shift second का कलम हमने shift first का किया था आप shift second का करेंगे बड़ा ही मज़ा आ जाएगा dear मैं सच बता रहा हूँ आप दुनिया के यारी कर रहे हो तो बस जुड़ जाएगे मेरे साथ अनकेडमी पर आप आइकोनिक subscription लेकर जुड़ सकते हैं SSC category में आप चाहर रेलवे की विध्यारती हो अगर आपको अनकेडमी पर subscription लेना है मेरी classes लेनी है तो आप SSC category में ही लेंगे दो बज़े मेरी class चलती है जहाँ प पैर में तीन बज़े आपका कैच नमयत होता है और दो बज़े मेरा foundation बैच होता है ठीक है यह पूरा proper time table है जो according मैं काम करता हूं classes लेता हूं ठीक है और आपके लिए मैंने इस बार कुछ special किया है special में क्या है मैं बता देता हूं कि कल आज सुबही मैंने boating करवाई आप ल देनजडे को होने वाली थी अब वो थस्डे को होगी पांच बजे और आठ बजे अनकेडमी पर उन दौनों classes में हम टिक्नोमेट्री पढ़ने वाले हैं जिस भी विध्यारती को अच्छे से पढ़ना है कोशन कवर करने हैं तो प्लीज बिना किसी दिक्कत के आ जाना मज़ पर से पहले ठीक है तो पांच बजे और आठ बजे दौनों ही classes में टिक्नोमेट्री होगा गुरुवार को होगा अनकेडमी पर होगा और दौनों ही लेनी है फिर यह नहीं कि इसमें आ गए इसको छोड़ दिया फिर आधा रह जाएगा इसमें आगए इसको छोड़ दिया लाइक करिए कम ओन गाइस कोशन को पढ़कर ही समझा जा सकता है कि सर बारे पॉइंट परसेंट के लॉस में चल रहे हैं और जैसे ही आपने चपन रुपया दिक में कोई वस्तू बेच दी तो बाइस पॉइंट पांच का प्रॉफित हो गया तो इस लॉस से इस प्रॉफित पर कैसे आया तो सर बारे पॉइंट पांच जोड़ दो इसमें यह हो गया तेईस और रुबारा तेईस और दस त्यांतिस और दो पैंतिस परसेंट इंक्रीस किया गया है और वही चपन रुपे की वज़ा से हुआ है यानि कि 100% यहां क्या होता है क्रेमूल्य तो 7,8,8,56 और 7,35 यहां हो गया सर एक सो साट रुपे एक सो साट रुपे अगर आपका क्रेमूल्य हो गया तो 25% का लाग प्राप्त करने के लिए विक्रेमूल्य क्या होगा तो 25% का लाग प्राप्त करोगे तो विक्रेमूल्य कितना हो जाएगा पाँच बटे चार दो सो रुपेया मज़ा आया क्या मैं लगातार अंसर देखना चाहता हूँ आप लोगों के बहुत बढ़िया यार तुमने तो पजामा पैना दिया अगला प्रशन आपके सामने आरम आरम सी किया है कोई दिक्कत नहीं है यह 35% कैसे आया मैं दुबारा बताता हूँ कि देखो भाई आप 12.5% के लॉस में थे और ऐसा क्या हो गया अचानक कि आप लाब में पहुँच गये प्लस के 22.5% पर पहुँच गये ऐसा क्या हुआ कुछ भी नहीं हुआ इंक्रीमेंट कर दिया इंक्रीमेंट कर दे तब जाके प्लस होना चाहिए तो 35% का इंक्रीमेंट कर दे बराबर कर दो आंसर आ गया यह CP आया पहले फिर आपको विक्रे मूल निकालना था तो 25% क अगला लाब होता है 125 बटे 100 इसको 25 से कार दो 5 बटे 4 आता है इसलिए डायरेक्टली उना कर दिया अगला प्रशन करेंगे डियर आराम आराम से करिए लेकिन आंसर जरूर निकालिए यही सब प्रश्न पेपर में आने वाले हैं एक पाइप एक कुंड को 7.8 घंटे में भर सकता है यह देखो कितने प्यारे प्रश्न है दशमलब में आ रहा है दूसरा पाइप पूरा भरा हुआ कुंड 19.5 घंटे में खाली कर सकता है यह खाली करने वाला है अब देखना बहुत अच्छा तरीका बताऊंगा लेने का य पाइप को उस समय खोला गया जब कुंड आदा खाली था तो उसे भरने में कितना समय लगेगा तो आप मुझे पताईए सर एलसीम क्या ले लूँ तो भाई हमें नहीं पता लेकिन मैं इतना जरूर जानता हूं कि यह 13.6 है 13.58 और देखो यह 13 का भाग दूंगा तो 13.2 कित आदा खाली था उसे भरने में तो आदा खाली यह तो आदा ही भरना पड़ेगा आपको तो 49 बटे दो आपको भरना है तीन की एफिशेंसी से तो कितना घंटा लगेगा 13 बटे दो यानि की साड़े 6 घंटे कैसा लगा डियर कुशन सच-सच बताना कि मज़ा आया या नहीं आया हाँ कैई सारे बच्चे तो यहीं फस जाते कि LCM कैसे लेना है मैं LCM निकालने का तरीका समझ में आया कैसे LCM लिया मैं दुबारा बोल रहा हूं कि 7.8 को लिख दिया 13 इंटु 0.6 13 इंटु 1.5 अब 13 तो ले लो यहां 0.6 और 1.5 ऐसी संख्या ले लो जो इन दौनों को काड़ दे मैंने देखा 3 ही है सबसे छोटी और देखो फिर इसका डिवाइड करोगे तो अब 13 तो डिवाइड होई रहा है 0.6 का करो तो 5 आ रहा है और 1.5 का करो 3 में 2 आ रहा है और यह माइनस में क्यों आया क्योंकि खाली करने वाली है है ना गजब का प्रश्न मज़ा आया नहीं आया और आधा खाली है तो आधा ही भरना है कौन भरेंगे दोनों मिलकर 3 की efficiency के साथ 5 में से दो गया तो 3 की efficiency साथ उम्मीद करता हूँ खुबसूरत यह प्रश्न आप लोगों को मज़ा आ गया होगा और आप सीखने ही आते हो कि कैसे करते हैं calculation अगला प्रश्न बनाएंगे कि अगर यह संक्या तीन से विवाजित है दस सेकंड में आंसर दो जहां समय बचे वहां बचाओ और जहां लगे वहां लगाओ यही पेपर का नियम होता है अरे शब होगा महनत करो है न सब होगा ऐसे कहने से सलेक्षन नहीं होगा फिर कभी नहीं ले पाओगे ऐसे तो दुनिया तो आगे बढ़ रही है तो देखो सर 8 और 2 10 तो 10 है एक्स की जगे क्या रखो कि 3 से भिवाजित हो जाए तो एक्स की जगे आप 2 रख दो या फिर आप 5 रख दो तो आपको यहां क्या रखना पड़ेगा 5 ही रखना पड़ेगा क्योंकि 2 नहीं है उत्तर हम क्या करें दो भी रख सकते हो पांच भी रख सकते हो अगला प्रशन उड़ा दीजी अगले प्रशन को यह खुबसूरत प्रशन गजब मैं समय दे रहा हूं आपको एक मिनट जहां अच्छा कुश्चन है वहां समय दो छोड़ने से काम नहीं चलेगा हां करिए सीखने से काम चलेगा अब जिसको नहीं आता ना आराम से रिलेक्स हो जाए ठीक है सर मैं सीखने आया हूं मेरे को यह कुश्चन आज तक नहीं हो पाया मेरे से यह कुश्चन नहीं आते हैं आप सिखाईए तो मैं सिखा रहा हूं आपस फोकस रखना सामने क्योंकि वही लर्निंग है एक सारी चीजें कवर हो रही है एक पेपर आपको बहुत कुश सिखा के जा रहा है और रेगुलर पेपर करोगे लगातार साथ दिन तक तो यार कहां जाने वाला है कुश्चन कहीं नहीं जाएगा आओ सर इसको इससे डिवाइड करने पर इतना और इससे डिवाइड करने पर इतना शेशवल बचता है यानि कि अगर एकस माइनस तीन बराबर जीरो है तो एकस बराबर तीन रखने पर तीन रखा इस सम्मीकरण में तो 9, 2, 18, प्लस का 3A, प्लस का B, तो 6 फल कितना आ रहा है, 31 आ रहा है, समीकरण के अनुसार, यह हो गया पहला, दूसरा केस क्या है, X-3 फिर से रखता हूँ, लेकिन उस समीकरण में, तो यह हो गया सर, 9, प्लस 3B, प्लस A, प्लस 6 फल कितना आ रहा है, 24 आ रहा है इसका, पहली समीकरण के हिसाब से, पहली समीकरण आ रही है, 3A प्लस B, 30 में से अगर 17 चले जाते हैं, तो बचेगा 13, और 9 चले जाते हैं, 3B प्लस A, तो यह कितना हो जाएगा, 9 चला गया, तो 4 गया और 15, अब देखो, कोशन देखो, अगर इनको आप जोड देते हो, तो जोडन पर कितना आ रहा है, 4A और 4B, 4 common ले लिया, A प्लस B बराबर हो गया, 28, तो A प्लस B की वैल्यू कितनी आ गई, 4 से भाग देने पर 7, अब बताओ, क्या यह किसी भी प्रकार का कठिन कोश्चन है क्या, क्योंकि आपको A प्लस B ही तो निकालना है, आपने जोड दिया, मामला यह ऐसी चलता रहेगा, फिर जब यह खतम हो जाएगा, तो NTPC 2021 के कराओंगा, ऐसे ही करना है, लेकिन regular बने रहना है, अगला प्रशन करके दिखाईए, अगर अच्छा लगाओ तो खीच के like करिए, और ऐसे ही प्रशनों को सीखना है, सर हमारे paper में नहीं आया तो, मैं बत करके बताईए, यह लीजिए, आराम से करना है, कोशन को पढ़िए, और फिर उत्तर दीजिए, कोशन की क्टना खूबशूरत प्रशन है, गन है यह और गन की कोरों की का योग वर्ग के परिमाप का इतना है अब यह बताओ, एक कोशन के अंदर कितनी बताओ, बताओ एक घं की साइड्स कितनी होती है आप में से कोई बता सकता है मैं बता रहा हूँ यार आपको नहीं आई चाहे बले से कुशन लेकिन आपका दिल है ना इतना खुश हो जाएगा सीख कर क्योंकि बहुत अच्छा लगता है यार देखो सर एक घं होता है ना उस घं में होती है बारे बुजाएं हाँ छे होती हमने लगा था छे होती है छे तो फलक होती है बुजाएं तो बारे होती है एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आट, नौ, दस, ज्यारा, बारा ठीक है चलो तो बारे आपकी क्या हो गई? कोर हो गई तो मैंने कहा सर बार है A घं की सभी बुजाओं की लंबाई का योग बराबर है वर्ग के परिमाप तो वर्ग मैंने मान लिया चार और ये वर्ग की बुजा है तो A मैंने क्या माना घं की बुजा ये तो मैंने घं की बुजा मान ली और B मैंने मान ली वर्ग की भुजा तो वर्ग की भुजा अगर B है तो परीमाप आपको समझ में आ गया और परीमाप का तीन बटे पांच है तो हमने ये लिख दिया जिससे कि हमें दोनों का अनुपात पता लग जाए अब बोला गया है सर घंका आयतन का अंकी एमान वर्ग की छेतरफल के बराबर है देखो कितना प्यारा तरीका है बुजा क्यूब होता है और वर्ग का छेतरफल कितना होता है 20 स्क्वायर बराबर है ये आपस में ऐसा ये कह रहा है हमसे अच्छा ठीक है कहने दो अब कुछ निकलेगा गया बिल्कुल निकलेगा भाई देखो 3, 4, 12 से 12 गया A और B का जो अनुपात आया वो 1 बटे 5 आ गया आया नहीं आया बिल्कुल आया सर तो क्या मैं यहां से कुछ निकाल सकता हूँ आप बिल्कुल निकालोगे अगर आप इसको X मान रहे हो इसको अगर आप 5X मान रहे हो तो देखो जारा 5X का क्यूब आप कर लो चाहे देखना 5X का क्यूब आप कर लो चाहे और B की जगे आप क्या लिखोगे एक ही जगे आप X लिखोगे X का क्यूब कर लो चाहे B की जगे आप क्या लिखो कि 25 X स्क्वायर और यहां से आपको तुरंत पता लगेगा X की value निकल कर आ गई 25 किसी को कोई परेशानी है बोले सर बिल्कुल भी नहीं है X की value कितनी निकल कर आ गई सर 25 तो सर B की value कितनी आ गई 125 Very good पूचा क्या गया है वर्ग का परीमाप तो B की value अगर 125 आ गई तो 4 B तो होता है तो 4 गुणा 125 500 आंसर आ गया मेरे दोस्तों आप बिल्कुल यह मत सोचो की टाइम कितना लग गया ऐसे तो नहीं करूँगा पेपर में इतने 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 उसमें मत आना यारे ना जब आप ऐसे खुबसूरत प्रश्णों को बना रहे हो आराम से समय लेकर बनाओ क्योंकि अगर यह आपने बना लिया ना तो आपका confidence अब हो जाएगा और यह स्थिति आपको पता लग रही है कि आतो रहे है ना यह सेकिंड शिफ्ट में आया है आप कर तो रहे हो ना कठिन तो कुछ भी नहीं है अब आराम से हमने solve किया हमारे answer भी निकल कर आ गया अच्छा लगा हो खीच के like और share करते जाया करो और मैं बता रहा हूँ समय लगेगा अच्छे प्रश्णों को सीखो के तभी तो number आएंगे चली बहुत अच्छी बात है अगला प्रश्ण देखेंगे देखो अब ये चुटकियों का question है अब ये चुटकियों का प्रश्ण है ये लोग 10 second में करना है अगर आता है तो हो जाएगा नहीं आता है तो फिर नहीं होगा अब देखो कैसे 10 second का है सर मैंने कहा ना जब sec theta plus 10 theta बराबर अगर आपका P दे रखा है तो sec theta minus 10 theta क्या होता है बलो बलो क्या होता है सर एक बटे P होता है अच्छा यानि कि आपका आपका जो right answer है वो क्या होगा अगर ये P बराबर आपका 12.5 है यानि कि 25 बटे दो है तो आपका जो राइट आंसर होगा वो अब दो बटे 25 होगा येस बिलकुल होगा डेफिनिटली और इस 25 बटे 2 को आप क्या लिख सकते हो 100 बटे 4 25 को लिख सकते हो तो आंसर आ गया सर 0.08 बड़ा मज़ा आया नहीं आया बताओ बहुत अच्छा लगा मेरे को ठीक है तो सर कारान बताओ आप आपको याद है सेक स्क्वाइर 1 प्लस 10 स्क्वाइर बराबर क्या होता है किसी को याद है अगर आपने बच्पन में कभी टिग्नोमेटरी पड़ी हो 10 वी क्लास तक तो 1 प्लस 10 स्क्वाइर बराबर सेक स्क्वाइर ठीटा होता है तो हाँ सर याद तो आ रहा है तो यह हम कह सकते हैं क्या सेक स्क्वाइर ठीटा माइनस टैन स्क्वाइर ठीटा बराबर क्या होता है 1 होता है अच्छा A स्क्वाइर माइनस B स्क्वाइर बराबर क्या होता है इसका एक बटे पी होना अनिवार रहे है जिससे की एक आ जाए ये प्रूफ भी मैंने आपको बता दिया सारे चेप्टर होंगे भाई आपको रेगुलर रहना पड़ेगा क्योंकि हर बच्चा चाहता है अच्छा जो मैट्री नहीं आता वो हो जाए ऐसे नहीं according to syllabus चलिए मेरे साथ आप सारे चेप्टर होंगे एक दिन में ना तो आप सीख सकते हो ना मैं सिखा सकता हूँ समय लगता है वो लगेगा अगला प्रश्न बनाएंगे दो सेकंड के अंदर अंदर ये लीजिए करके बताईए मात्र दो सेकंड के अंदर अंदर और फिर उसके बाद जो information है वो मैं आपको दूँगा आगे की सर ये तो बहुत ही आसान है मैंने का और क्या आप ये जानते हैं 118,181 है ये सब जानते हैं 109 का होगा 109 109 का होता है सर आगे और भी कुछ सीख सकते हैं कि हम इसमें बिल्कुल सीख सकते हैं सामने देखिएगा आपको पता है कि आप अगर 101 का स्क्वाइर करना चाते हो तो आपको क्या करना है कुछ नहीं करना 101 में 100 से ये कितना जादा है बोले सर एक जादा है तो उस एक को जोड़ो दो और उस एक को घटा दो एक को जोड़ोगे तो 102 आ रहा है एक को घटाओगे तो 100 आ रहा है और एक का स्क्वायर 0 1 लिख दो क्योंकि 100 बेस माना है आपने अगर आपका बेस 100 है तो 100 का डिवाइड कर देते हैं तो 100 से 100 कट गया आंसर आ गया 10201 सर यह तो बहुत कॉंप्लिकेटेड है नए पहली बार लगता है पहली बार लगता है बार बार नहीं लगता है आप देखिएगा अगला 102 का स्क्वायर निकालना हो मान लो तो मैंने क्या कहा कि 100 के पास में देखता हूँ इसको मैं तो 100 में 2 जादा है और 2 कम है तो 2 कम 100 आ रहा है न उसको तो 1 बना दो मतला वो तो 1 ही बनेगा देखो 100 बन रहा है न एक बन जाएगा अपने आप तो 104 और 2 का square 0,4 107 का निकाल के बताओ बिना 5 चलाए 107 में 7 जोड़ दो 114 और 7 का square 49 114 उनन्चास 113 का square निकालो बिना 5 चलाए 113 में 13 जोड़ दो क्योंकि माइनस 13 करोगे तो 100 हो रहा है वो तो खतम है तो 113 में 13 जोड़ा 126 और 13 का होता है 169 तो एक हांसिल हो गया 12769 देख लो चाहे 126 और 13 का square होता है 169 तो एक हांसिल आ जाएगा याँपर क्योंकि वहाँ दो अंकी रह सकते हैं तो 12769 आंसर आ गया क्या आ गया 12769 हो गया आगे 117 का बताईए बिना पैन चलाए तो सर 117 में 17 जोड़ दो 134 और 289 का दो आगे आ जाएगा बस तो 136 नवासी 135 का सर 135 चोड़ो 147 का सर तुरंत सब कैसे करूँगा मैंने का यार 100 के पास जाना तो खतरना के 100 के पास तो मैं जा नहीं सकता मैं 1500 के पास जा सकता हूँ तो मैंने 3 जोड़ दिया और 3 घटा दिया 3 जोड़ते 1500 बन गया और 1500 का होता है 3 बटे 2 3 बटे 2 कैसे अरे भाइस जब 100 का 1 हो रहा है यहां आप 134 इंटू 1 ही तो कर रहे हो एक कहां से आया 100 का 1 लिया था न 100 से 100 काट कर अब 1.500 लोगे तो 3 बटे दो तो वहां 3 बटे दो ले लो और इधर 144 आएगा गटाने पर और 3 का स्क्वार जीरो नो तो 2 से काट दिया 2 सक्ते 14, 72, 216 0 21609 21609 चुटकियों में निकाल दिया आपने आप विश्वास नहीं करोगे आप अगला प्रशन भी आप खुद ही बना सकते हो मैंने लिग दिया 154 का स्क्वार बताओ मानो 1.500 मानो तो सर 4 माइनस करूँगा 4 जोड़ दूँगा अब 4 जोड़ दूँगा तो 158 और 4 माइनस करूँगा तो 1.500 है तो उसका 3 बते 2 लिग दो और 4 का 16 2 से काटा कितनी बार 2 सक्ते 14 2 ना मठारा और 9 तिया सक्ताइस कैरिया आया दो 7 एक्किस और 2 23 23716 तुरंद आप चाहिए कैलकुलेट कर लो आपको कुछ नहीं करना है आपको बस अपने दिमाग पर फोकस रखना है और आप चुटकियों में किसी भी स्कॉयर को निकाल सकते हो ठीक है अब 700 आ रहा है 400 आ रहा है वह आप कैलकुलेट कर ले ना हाँ एक सो चौवन का सही है 23716 डन है ठीक है चलिए तो किलियर हो गया उम्मीद करता हूँ यहां तक आपको तो आप इसको देखते ही बता सकते थे और मैंने आपको यह पता है कहां काम आएगा compound interest में भी यह काम आता है जहां rate आपको मानलो देदी rate मानलो आपको देदी कितने परसेंट 11 परसेंट तो 11 परसेंट अगर rate है तो 111 का square क्या होगा 11 जोड़ा 122 और 121 तो 123 इस चुटकियों का काम है तो यह बहुत काम की चीज़ है जो मैं बता रहा हूँ आपको ठीक है अगला प्रशन पर चलते हैं इसका भी जामा पहना दीजे और मजे से अगर अच्छा लग रहा हो दिल से like करिएगा यह लीजिए खुबसूरत यह प् तो सर ऐसे प्रशन के लिए आपने हमें क्या दिया है मैंने का मैंने तुम्हें यार हो सबसे बड़ी ताकत दी है जिससे की इस प्रशनू को आप चुटकियों में उड़ा सकते हो वह क्या है कोई बच्चा सोच पा रहा है किया आप में से कौई भी स्टूडेंट सोच पा रहा है कि सोचो यार मैंने आपको एक चीज दी है वो क्या है परसेंटेज का टेबल जहां परसेंटेज से फ्रेक्शन की मैंने बात की थी और मैंने एक बटे 19 कितना होता है 5.26 एक बटे 17 पांच.88 यह तो है ही नहीं वो तो यह तो बकवास हैं एक बटे 21 और एक बटे 23 बोलो बोलो चार पॉइंट 76 किसका बताया था 4.76 किसका बताया था यह लिखा हुआ है आपकी टेबल में अगर आपने मेरे से परसेंटेज पड़ा है तो आपको यह चुटकियों में पता होगा फिसर आपने एक बटे 21 लिखवाया था अगर मानलो यहीं यह होता यहीं यह लिख देता मैं 0.0416666666 तो यह किसके बरावर होता तो यह एक बटे 24 के बरावर होता सब कुछ पता है आपको अगर आप परसेंटेज पड़े हैं तो भी यह आसान है मतब सोचो कि चैप्टर कहीं से भी कोई भी रिलेट हो जाता है तो आपको परेशान है अनुरी की जर्वत नहीं है मैं हर चीज रिवाइस करवाँगा आपको चलो आगे करिए और भाई खीज के लाइक करो इसको हाँ कि कोशन बनाई एक नंबर अमेजिंग प्रशन है अमेजिंग कोशन है देखिए सत्रे प्रसिक छुक को बोलते हैं सत्रे ट्रेनी एक दिन में चार विशेशग्यों के बराबर काम करते हैं तो ट्रेनी और विशेशग्यों की एफिशेंशी का अनुपात है चार बटे सत्रा कोई दिक्कत बोले सर नहीं है एक तालाग को बनाने में बारा विशेशग्य आ गए बारा इस्पेसलिस्ट आ गए और नौ प्रिसिक्षुक आ गए नौ ट्रेनी आ गए और पांच दिन का समय ले लिया यदि तालाग को पंदरे दिन में बनाना हो तो चार विशेशग्यों के साथ कितने ट्रेनी चाहिए कोशन बड़ा प्यारा है और मैंने पूरा फॉर्मेट आपको लिख दिया अब आप यहां क्या करोगे सर मैं तो केवल रिक्तिस्थान की पूर्ती करोंगा मैं तो केवल रिक्तिस्थान की पूर्ती करोंगा रिक्तिस्थान की पूर्ती का मतलब मैं तो सर देखो S की जगे 17 रखूँगा और T की जगे 4 सही बात है ना तो S की जगे मैं 17 रखूँगा और T की जगे 4 9, 4, 36, into 5 पहले तो ऐसी करो भई बराबर 15, S की जगए 17 रखूँगा और T की जगए 4, X आराम से, तो 5 से काटा 3 बार, और 12 सत्य 84 कहरी हाया 8, 12, 12, 12 और 8, 20, 204 और 36 240, तो 240 हो गया 240 को 3 से डिवाइड करोगे, तो कितना हो गया, 80 हो गया अहो, 80 को 68 से घटा दोगे, तो कितना हो गया 12 हो गया, और 12 में 4 का भाग दोगे तो कितना हो गया, 3 हो गया भाई मज़ा आगया नहीं आगया यह बताओ अच्छा लगा नहीं लगा यार, सच बताना एक नंबर आसम प्रशने हैं और इतना आसानी से आपने हल कर दिया दो समीकरन बनाई जो efficiency निकली उनको put कर दिया बस, तो x की value निकाल ली फताम काम, जे भाई ना बात अगला प्रशन, और भाई खीचके like करते रहिए और उडाते रहिए और share जरूर करें अपने दोस्तों तक ये लिजिए प्रशन आपके सामने है आपको ये करना है solve किसी खाद्य प्रधार्त में चीनी और आटे का प्रारंबिक अनुपाद दे रखा है सर sugar और आटे को बोलते है फ्लोर अब बोलोगे सर फ्लोर तो फर्स को बोलते है मैं नहीं जिदूँगा इस बात पर अली जब एत ने 27 किलोग्राम के इस खाद्य में इतना आटा और मिला दिया जाए जिससे की चीनी और आटे का अनुपाद इतना अब मिला क्या रहे हो आप जो चीज मिला रहे हो वो बताओ मेरे को पढ़कर बताओ सर 27 किलोग्राम के इस खाद्य में तो कौन सी चीज सेम रहनी चाहिए चीनी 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 चलिए तो बोला गया अलीजब इतने बाद में कितना आठा और मिलाया देखो 56 में हो गया 85 यहां पहले 56 लेश्यो था म अब 85 हो गया आपने कितना मिला दिया देखो 15 मैं से 6 गया तो 9 और चूर्षे हम और 29 वेविए ट्वेंटीनाइन रेश्यो का जो सोAH। अन्ची स्थ्येस आज़ा होगगा 29 cooler I यह ओडा पा यहो तनहीं चलिए नेक्स्ट दस पंद्रे सेकंड में कर दो इसको यार तुरंट देखते ही करना है छोड़ना नहीं है बहुत बढ़िया देखो कुछ भी तो नहीं है बारे मिनट की देरी से पहुँच रहा है और ऐसा क्यों हुआ क्योंकि 45 से 54 कर दी रफ्तार तो दूरी क्या होती है दौनों की चालों का गुणनफल दौनों की चालों का अंतर और 12 मिनट को घंटे में बदल दिया 12.50, 9.45 को 45 खा गया दूरी चाउवन आ गया कर दिया क्या अनिल कुमार मैंने आराम से खूब सिखाया है मैं लाश्ट में बता दूँगा है ना बार बार एकी कमेंट मत करो ये कोई बड़ी बात नहीं है कि पॉइंट साथ का रूट निकालना पॉइंट नो का रूट निकालना अगर आप मेरी स्कॉयर रूट की क्लास देखोगे तो मैंने ये डेटेल में एक्स्प्लेइन किया है अब देखना तो तुम्हें बनता नहीं है मुझे पता है समय नहीं है ना भाई बच्चे के पास तो आपको आराम से टेंशन मत लो लास्ट में बताऊंगा लेकिन अभी प्लीज कोश्चन पर ध्यान दो क्योंकि फिर ये भी नहीं करोगे वो भी नहीं करोगे कुछ नहीं आएगा फिर तो प्लीज प्लीज फोकस किया करो क्लास पर और अगला कोश्चन आप लोगों के सामने जल्दी से उड़ाईए डाइरेक्ट करना है डाइरेक्ट 15 सेकेंड में 15 सेकेंड में हो जाएगा और भाई खीच के लाइक वाईक और शेयर वेयर कर दो फटाफट से एक बार और चलिए भीया इसको कैसे करोगे गुरू जी आप मैंने का यह लोग तीन संख्याओं का माध्य 21 है परास क्या होती है बताए आपको परास होती है सर मैक्सिमम वैल्यू माइनस मिनीमम वैल्यू यानि कि किसी भी संख्या का किसी भी डेटा में अधिक्तम में से नियूंतम मान तो दो सबसे छोटी संख्याओं का अन्तर दे रखा है गुरू जी पाँच तो बाई देखो कुलमिलागर बात यह है आप मानलो कि आपकी तीसरी संख्या सबसे बड़ी है पहली संख्या सबसे चूटी है ठीक है और सबसे शोटी संख्या कौन-कौन सी हो जाएंगी दूसरी और पहली का जो अंतर है वो आपको दे रखा है 5 ठीक है? कोई दिक्कत? नहीं. अब तीनों का योग दे रखा है, माद्य दे रखा है तो तीनों का योग हो गया 63 21, 63, 63 आपको क्या निकालना है? बड़ी संख्या निकालनी है तो आपको तीसरी संख्या निकालनी है तो पहली संख्या को आप तीसरी संख्या की टम में रखिए तीसरी संख्या माइनस 19 ठीक है? और या फिर आप ऐसा कर लो तो पहली संख्या निकाल लो, क्योंकि पहली संख्या में संबंद रखा है बनगो, तो दूसरी संख्या को भी हमने लिख दिया, 5 प्लस पहली संख्या, और तीसरी संख्या को भी लिख दिया, पहली संख्या प्लस 19, 19 और 5, 23, 9 और 5, 14 होते हैं, सुरी, तो 3, 24 अगर चले बताओ तो 13 और 19 जोड़ दो तो आंसर आगया कितना आपका उत्तर आएगा 32 सभी का अंसर आ रहा है 32 वेल डन बहुत अच्छे यार खीच के लाइक वाइक करते रहें और खूपसूरत प्रश्न को आपने बना लिया है यह लीजिए देखो भिन का हर कुशन हर पेपर में हाँ एक्स मान के भी कर सकते थे निम्न मेंसे कौनसी भिन को 13 बटे 5 में जोड़ा जाए कि परिणाम एक हो जाए तो 13 बटे 5 में कौनसी भिन को जोड़ा जाए कि परिणाम एक आ जायता है तो X बराबर क्या होगा एक में से 13 बटे 5 आपने घटा दिये तो यहां हम देखते हैं माइनस का 8 बटे 5 अब 8 बटे 5 है क्या 6 से काटो मैंने कहा था ना कि देखो कैसे दोका देता है अपन को आखो का दोका option number A है यह पिछले shift में भी आया हुआ है कि वह ना मतलब निकाल के बच्चा बैड़ जाता है अब देखता है यह आठ बटे 15 तो नहीं है अंसर कई रेलवे ने mistake कर दियो ऐसा होता है और अचानक से हम लगा के आजाते हैं तो इसलिए सरल भिन बना लिया करो देखो यह आठ बटे 5 है है ना भाई मज़ा आया अच्छा लगा आपको यह गलती आप कर सकते हो यह इसलिए आपको बताई जा रही है अगला प्रश्ण करके बताएंगे और थोड़ा जल्दी करेंगे यह भी अच्छा है खीच के लाइक पर करते रही है बढ़िया बढ़िया चीज़ें हो रही है बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको यह प्रश्ण भी बेहत खुबसूरत है सब मेरी वर्तमान आयू का तीन बटे साथ भाग मेरे चचेरे भाई को मैं सेकंड मान लेता हूँ उसके चार बटे पांच के बरावर है तो दोनों की आयू का जो अनुपात आ रहा है साथ चोके 28 और पांसतिया पंद्रे आ रहा है तीन साल पहले मेरी आयू उसकी अब 10 साल बात की आयू के बरावर है तो मैं इसको 28 एक्स मान लेता हूँ तो तीन साल पहले मेरी आयू उसकी अब 10 साल बात की आयू के बरावर है तो ये हो गया सर 13 एक्स बरावर 13 एक्स बरावर आ गया एक तो मेरी वर्तमान आयू कितनी है 28 साल मज़ा आया उड़ा दिया आपने क्या अंसर आ रहे है वाह बहुत बढ़िया ये होती है ना बात आप करोगे तो देखो उत्तर 2 सेकंड के अंदर आ जाएगा आपका अगला परशन बनाएंगे देखिए कुशन देखिए आप बहुत बढ़िया कोशन है देखो किसी कमपनी के भिविन मदों पर व्या को दर्शाता है वर्श 1 वर्श 2 वर्श 3 ये वेतन है ये बोनस है ये कर है और ये है सबी लाक में है तो वर्श 1 का कुल व्या वर्श 3 के कुल व्या का कितना प्रतीशत है बताओ वर्ष एक का कुल व्य वर्ष तीन के कुल व्य का कितना प्रतीशत है बताइए अब आएगा मज़ा ये बड़िया कोशन है यार मतलब ऐसे कोशन करके ही पेपर में जाया करो क्योंकि यहीं रिपीट होंगे और ऐसे ही प्रशन आएंगे तो सर कैसे करूँ बतादो आपी मैंने का भाई देख लो साफ साफ देख रहा है आपको कि व्य को दर्शाया गया है बेतन पर व्य, बोनस, कर रिन पर व्याज सब कुछ तो आपको बोला गया है सर वर्ष एक का कितना आ रहा है 200, 300 और वर्ष तीन का कितना आ रहा है 4,5 और 1,5,600 कितना है, 50% दोस्तों मजा आ रहा है नहीं आ रहा है सच बताना, इन कोश्चनों में चाहे कुछ भी नहीं हो, लेकिन इस कोश्चन की जो भाषा है न वो बड़ा मंत्र मुग्द कर रही है आपको अच्छा लगा हाँ या ना में जवाब जरूर दिया करो क्योंकि यही सीखने की तरीका है और इससे बैटर नहीं हो सकता कुछ जो ये कोश्चन्स हो रहे हैं ना शिफ्ट में, बहुत गजब हो रहे हैं अगला प्रश्ण बनाएंगे आप करके बताएं क्या बोला गया है प्रत्या ने कप का एक सेट इतने रुपे में खरीदा लेकिन बाद में पुराना माल निकालने के लिए इसे इतने में बेच दिया तो हानी कितने की हो गई तो एक सो पिच्चान में 171.6 जब आप घटाएंगे तो आपको लगेगा 0.4 आ रहा है सकते हैं कि यह लगबग कितने प्रतिशत की तरफ चला जाएगा आप खुद देख लीजी यह लगबग आपका निकल कर आ रहा है आप प्रोक्सिमेटली आप इसको जब डील करेंगे तो यह आपका लगबग 12% के गरीब आ रहा है 12% इतनी हानी आपकी हो रही है सबका आया अंसर बहुत अच्छे अगला प्रशन करो देखो क्या आंसर आता है देखते हैं कौन सही आंसर देता है वीडियो को शेयर जरूर करें खुबसूरत यह प्रशन है बनाकर दिखाए मुझे तो आप ए और भी मिलकर एक कान को 15 दिन में कर सकते हैं देखरो पेपर अच्छा है यह यह वाला शिफ्ट मिरको अच्छा लग रहा है यह अकेला उस काम को 18.75 में कर सकता है अब फिर से वही वाली बात आ गई सर LCM कैसे लूँ आपको समझ में आ रहा है कि एवे एक साथ काम शुरू करते हैं लेकिन काम पूरा होने से 12.5 दिन पहले यह छोड़ जाता है तो कितने दिन में करेंगे एक साथ एक काम को मैं बहु पूरा होने से 12.5 दिन पहले जा रहा है मैं जाने नहीं दूँगा मैं क्या कहूंगा कि 12.5 दिन 4 की Efficiency से काम करके जाओ 50 काम करके जाओ तो 125 काम करना है और कौन कर रहे हैं अभी दौनों काम कर रहे हैं तो 5 का डिवाइड कर दो 25 ठीक है सही है ना ठीक है तो बोला गया है सर A और B ने एक साथ कितने दुनों तक काम किया अरे साड़े बारे दिन पहले वो छोड़के जा रहा था तो 25 टोटल दिन है तो साड़े बारे दिन तक साथ में काम किया मज़ा आ गया क्या कोश्चन करके यार मेरे को बड़ा प्यारा लग रहा है ऐसे प्रश्ण खुबसूरत प्रश्ण आये हैं सेकिंड शिफ्ट में 25 दिन तो टोटल है कितने दिन पहले एक साथ 12.5 दिन पहले वो छोड़कर चला गया था एक्चुल में तो एक साथ तो उन्होंने 12.5 दिन ही किया होगा कम खुबसूरत अगला प्रश्ण बनाएंगे यह डिवीजन का साइन एडी है ना आराम आराम से करें जल्दवाजी ना करें आप क्योंकि मैं नहीं चाहता कि खुबसूरत प्रश्णों को आप छोड़ दो मिस कर दो और रेगुलर दिया करो पेपर यार गजब की चीज़े है देखो प्रिवियस एर पेपर में वास्ता में दम होता है अब देखो कैसे करोगे पहले आपको डिवाइड करना है नौ साथ तरेशट साथ या 21 को आप माइनस कर दो तो यह आ गया सर कितना 31 31 जब आप इसमें से घटा होगे तो यह हो गया सर 35 35 को जब घटा होगे तो यह हो गया 11 तो साथ आंसर आ गया 27 वैल डन और खीच के लाइक बनता है बास बिलकुल बनता है अगला प्रशन आपके सामने यह उड़ा के बताओ आप यह आएंगे ऐसे देखो कितने प्यारे प्यारे प्रशन आ रहे हैं नौर्मल आप इन प्रश्णों को करी नहीं पाओगे क्योंकि कोई कराए गई नहीं कि एक पार्टी हो रही है सर यदि 850 मद तीन पद गय करते हैं है ना विया की मदे दे रखी हैं आपको है ना और तो मद 2 और मद 5 पर उसका कुल वै कितना होगा सर अब यह काफी इंट्रेस्टिंग है मद 3 पर वै हो रहा है यानि कि यह मैं कह सकता हूं 10% जो वै है वो आप पांच पर कुल वै तो 20 और 15 कितना हो गया 35% निकालना है तो 85 से मल्टिप्लाई कर दीजिए आरतिया 24 और आपका जो राइट आंसर है वो 2400 से ज्यादा ही आएगा और 2400 से ज्यादा आंसर आ रहा है वो आपके सामने है 2975 एक यह option है समझ रहे हो ना कितना आसान है बस language को पकड़ना है कि तीसरे मद का जो 10% है वो 850 के बरावर है तो दूसरे और पांच वे मद का टोटल खर्चा है 35, 20, 15 तो 35, 850 का कितना होगा 2975 उमीद करता हूँ यार आप जो भी बच्चे कर रहे हो ना गजब हो वाई बहुत अच्छा कर रहे हो यार अगला प्रशन आपके सामने यह लीजिए 112 बहतर और नभ्य का एल सीम दस सेकंड में कर दो अब तो दस 15 सेकंड ले लो कर दो कि देखिए सर कैसे करेंगे बैस देखो आपको यह बता है कि आठ चौदे अठ्धे 112 होता है आठ ना में बैतर होता है और नो धाई 90 होता है मेरे को क्या क्या चाहिए मेरे को देखो गुरुजी नौ चाहिए मेरे को 10 भी चाहिए मेरे को 8 चाहिए और मेरे को 8 क्या मेरे को 2 भी चाहिए मेरे को 7 भी चाहिए अब आप यूनिट डिजिट से देख लो 7 दूनी 14 4 38 32 का 2 9 दूनी 18 8 वाला है option number 1 ही है तो इसलिए यूनिट डिजिट concept है ना अरे वाल तुम्हारा तो 5040 आ रहा है भाई ऐसा मत करो उने कोई mistake तो नहीं कर दी कुछ छूट तो नहीं गया 14 और 8 आ गया क्या आ गया आ गया आठ और 9 आ गया क्या अरे यारे क्या गड़ बड़ कर दी साथ दूनी 14 का 4 8 32 32 का 2 9 दूनी 18 का आठ 3700 मैंने कोई mistake की है क्या देखो एक बर 14 8 112 होता है आठ नाम 72 होता है और 990 होता है अरे मैंने एक दो एक्स्टा ले लिया क्या आए थिंक सो हाँ आएगा तो ए वैसे करने पर तो ए आ जाएगा मुझे पता है कोई दिक्कत हो गई है शायद मेरे से तो एक बर मैं चेक कर लेता हूं फिर अब मुझे बेसिक सी जाना पड़ रहा है वैसी भी बेसिक ही था चार से कट रहे है चार दो नहीं आठ चार अठ बत्तिस और यह हो जाएगा कितना अठारा चौके 72 और यह नहीं जा रहा है ठीक है यह 90 है दो से काट दो कि दो से काटा मैंने 14 बार है दो से करता मैंने 9 बार 45 बार पिर नहीं अन्क बार काटका दो से साथ बार 9 बार 55 बार फिर साथ आएगा पिर आएगा और फिर पांच आएगा अब आप यूनि डिजिट देख लो पांच दूनी दस नौव साथ तरे सट का तीन चोके बारा कि मेरे को तो गड़बर लग रही है कि मेरे बारबर गड़बर हो रही है कि क्या हो गया है आठ इंटू कि चोदे इंटू से थार है अब ठीक हे पांच एजार चालिस या रहा है मैं कुछ मिस कर रहा था पांच को शायद कि ठीक है पांच एजार चालिस या रहा है अब देखो आप अगला प्रश्न बनाओ चलो ये पेपर काफी अच्छा था मतलब नॉर्मलाइज मार्क्स अच्छे आयोंगे मतलब लेंदी भी था ये इतना इजी नहीं था कि बच्चा इसको इजली बना पाए सेकिंड शिफ्ट का कुल पैतालेस अंको वाली एक परिक्षा में तीन चात्रों के अंकों का माध्य 38 है दो नए चात्रों ने परिक्षा में भाग लिया उस नए चात्र दोवारा प्राप्त किये जा सकने वाले सबसे कम अंक क्या है जिसने दूसरे नए चात्र से कम अंक प्राप्त किये जिससे की 5 छात्रों का कुल उसत 40 हो जाता है पहली बर बच्चा अगर ऐसे कोशन को पढ़ेगा न तो हाथ जोड़ देगा कोशन के ठीक है? कोशन के क्या कर देगा? हाथ जोड़ देगा ठीक है? चलिए तो अब इस प्रशन को कैसे करोगे आपके पास क्या टेक्नोलोजी है? इससे प्रशन को उड़ाने की मैं सिंपल लेके चलता हूँ इस कोशन को देखो कैसे? कुल 45 अंको वाली एक कक्षा में तीन चात्रों के अंको का माध्या 38 है तो तीन चात्रों के अंको का माध्या 38 हो गया किसी को कोई प्रॉब्लम है बोलो नहीं है सर चलो बोला गया है दो नए चात्र शामिल किये गए और प्राप्त के सबसे कम है और दूसरे नए चात्र से कम अंक प्राप्त किये जिसने दूसरे चात्र से कम अंक प्राप्त किये जिसने पाँच छात्रों के कुल अंक 14 हो जाए तीन तो यह ओ रहे बिचारे और दो नए छात्र ने परिक्छा में भाग लिया उस नए छात्र द्वारा प्राप्त किये जा सकने वाले सबसे कम अंक क्या होंगे जिसने दूसरे नए छात्र से कम अंक प्राप्त की है और 5 छात्रों के अंकों का कुल उसा 40 हो गया यही समझ में नहीं हा रही बात कहीं कुछ मिसिंग है इतना मुझे पता लग गया कि यहां 2 छात्र है पहला वाला चात्र और दूसरा वाला नया चात्र और टोटल होगा 40 गुणा 5 क्योंकि देखो 5 चात्रों का उसा 40 हो गया तो करने में कुछ भी नहीं है पहली और दूसरी संख्या का जो दूसरी चात्र का जो नए वाले है उनका जो आ रहा है वो कितना आ रहा है 200 और 38 में से 38 इंटू 3 करोगे तो कितना हो जाएगा 38 इंटू 3 करें तो 114 हो रहा है 114 अगर आप कर रहे हो तो पहली और दूसरी संख्या का जो दूसरा जो नया वाले वेक्ति आया ना दो उनका जो सम आ रहे है वो 86 है कि यहां तक मैंने कर लिया इसके बात की बात बताओ आप मुझे कोई ना कोई चीज मिसीं है कि दौना चात्रों का यह न दूसरे नई चात्र से कितने कम अंक प्राप्त करता है चार कम अंक ऐसे कुछ है शायद language में तो यहां तक आपने कर लिया तो आपका okay क्योंकि लैंगवेज में है को सकता है कि टाइपिंग मिस्टेक हो गई होगी या सकता है कि कुष्चनमें ही ऐसा हो तो मैं अभी यहां इसको होल्ड कर रहा हूं क्योंकि हो सकता है टाइपिंग Вас सब्सक्राइब या फिर एक्ट्न एसे था मुझ कि नौ कि मैं इसको है ना जैसे कि option भी लेते हो तो हो जाएगा फिर 41 लेते हो तो 45 तो 4 आ जाएगा बहुत सारों से आ सकता है तो यहां कुछ देना चाहिए उसको कुछ गड़बड है यहां कुछ देना चाहिए मुझे नहीं पता क्या देगा ठीक है चलिए कोई भी कर सकते हो बाकि कोशन समझ में आ गया कोशन अंडेस्टेंडेवल है क्या यह जरूरी है आपके लिए कि कोशन समझ में आ जाना चलिए अगले प्रश्णी की तरफ चलते हैं इसका जवाब दीजिए तुरंत दीजिए दो संख्याओं का गुननफल दे रखा है एक संख्या इतनी है तो दूसरी क् आगी सर देखो आराम से करो बहुत अच्छा कर रहे हो कोई बात नी कोई बात नी अब आजाओ सर एक संख्या इतनी है सर 0.646 तो आपको 1.7 से डिवाइड करना था तुरंत आंसर आ जाएगा तो इसका तो एक 0 और इसकी 3 0 सत्रा से मैंने काटा सत्रा ती एक क्यावन और सत्रा अठेक सो चत्यस तो यहां दो छोड़कर पॉइंट आएगा यानि कि ऑप्शन नमबर सी सबने उड़ा दिया बहुत अच्छे यार बहुत बढ़िया कर रहे हो यार और लाइक को शेर जरूर किया करो सेशन को उससे पत प्रण करना आपका परम कर्तव्य है तो सर कैसे कहेंगे 12,50,60 फिर गुणा कर दो 6,50,30,10 आया तो 26,61 में से आप 26 घटा दोगे,60 में से आपके 25 चले गए तो 35 आजाएगा और आंसर आजाएगा 4 4 विल बी और राइट आंसर, गॉट इट, बहुत बढ़िया, अगला प्रश्न करें 140 में डिवाइड कर दिया, एक परिक्षा में चित्रा ने इतने अंक प्राप्त किये और 78 अंक प्राप्त करने के बराबर है, तो 78 परसेंट बराबर 58.5 मुझे पता है 13 से कटेगा, 13 चिंग 78 और 13 चौके 52 और 13 पंजे 65 मैं जानता हूँ 3 से काट दूँगा 3 दूनी 6 और 15 तिया 45 तो आंसर आपका 75 आजाएगा, कुछ नहीं करना आपको सर कैसे 2 से काटोगे तो 0.75 होगा, 100 परसेंट निकालोगे, 75 होगा, आसानी से निकाल सकते हो, कठिन नहीं होती हैं, अब यह देखो एक कुश्चन 27 बुजाओं वाले बहुबुच के विकर्णों की संख्या, मैंने आपको खूब, मैंने बिलकुल आपसे पहले ही कह दिया था, कि यह हर शिफ्ट में आएगा बहुबुच पे कुश्चन और मैंने कुछ दिन पहले फ्राइडे को मैं छोटी-छोटी चार वीडियो लेकर आता हूँ ना, उसमें मैंने पूरा कराया हुआ है, तो देखो 27 है तो n into n-3 by 2, यह फॉर्मूला होता है, याद आया, n into n-3 by 2 होता है, तो बुजाओं की संख्या दे रखी है, इसको काट बारे बार, तो 2 सत्य 14, यूनिट डिजिट से आ जाएगा, चार यूनिट डिजिट वाला, ए, तो कैसा लगा डियर, जल्दी से मुझे बताओ, जिन्होंने भी सेशन को लाइक नहीं किया है, वो लाइक जरूर करें, और कैसा लगा पूरा का पूरा, यह बहुत प्यारा प रेगुलर आने है, आई बात समझ में, चलिए, तीन बजे आपका कैच्टा मैत होगा, उसे भी जरूर लगाएं, जो भी विध्यारती है, साथ के साथ, सुबह नौ बजे मेरा टाइम एन वर का रिविजन चल रहा है, सब कुछ चल रहा है, टॉपिक वाइज, थियोरी 11 पर, सब कुछ चल रहा है आपका, आपको बस सलेक्शन लेना है, और महनत कर लो मल लगा कर, क्योंकि ये समय बार बार नहीं आएगा दोस्तों, मैं पहली बता दे रहा हूं, सुबह 9 बजे, 11 बजे, साड़े बारा, 2 बजे और 3 बजे, ये रेगुलर टाइम टेबल है, इस साथ मेरे foundation batch में में जुड़ी है, मैं complete syllabus करा रहा हूं, iconic subscription लेकर SSC exam में आपको जुड़ना है, 24 महिने का लीजी और iconic subscription आप ले सकते हैं, जिससे कि आप मेरे से directly interact हो पाएंगे, है ना, साहिल 10 as a code लगा कर आपको जुड़ना है, चाहे आप railway की तयारी करो, चाहे कोई भी exam की आपको subscription SSC category में ही लेना है, उसी में ही आपको सारे course मिलेंगे सभी faculties के, proceed to paper जाईए, और साहिल 10 as a code लगा कर unacademy पर कहीं भी subscription लेते हो तो जुड़ जाना, ठीक है, raise and feature, ask and doubt, सारे features आपको मिलेंगे, thank you so much, thank you for watching, pdf में telegram math by साहिल सर पर डाल दूँगा, comment section में भी pdf मिल जाएगी आपको, और links भी मिल जाएगी मेरी आने वाली classes की, 3 बजे वाली की और सुबह 9 बजे वाली की, तो take care, all the best, मिलता हूँ आप से, अगले session में, खुश रहिए, तंदृस्त रहिए, और इसी तरह से regular पढ़ते रहिए, क्योंकि आप अपना भविश्य खुद बना र